आइए आज बनाते हैं घर पे आटा नूडल। आप अपने परिवार को, बच्चों को एक बार ये बना के खिलाएँगे ना तो वो मार्केट का नूडल तो भूल ही जाएँगे। अच्छा नूडल बनाने के लिए आपको आटा को अच्छे से गूँथना पड़ेगा। यहाँ पर मैंने इसका प्रोसेस बहुत अच्छे से दिखाया है। यहाँ पर आप देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे हम ऐसे मिक्स करेंगे और अच्छे से हाथों से मसलते हुए हमें इसे अच्छे से गूँथ लेना है। यहाँ पर मैंने करीब आधा कप का पानी यूज़ कर लिया है। यहाँ पर वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा इसलिए मैंने कट कर दिया है, लेकिन यहाँ पर देखिए इसे हमें थोड़ा अच्छा टाइट डो बनाकर तैयार करना है। ये देखिए यहाँ पर मैंने सारी लोइयाँ इसकी तोड़कर भी तैयार कर ली है। किसी भी इंग्रेडिएंट को स्किप मत करिएगा, तब आपका नूडल बहुत ही अच्छा बनेगा। इस साँचे का यहाँ पर मैंने यूज़ किया है, जिसे हम ज़्यादातर सेवई वगैरह बनाने के लिए यूज़ करते हैं, हर घर में ये मिल जाता है। और यहाँ देखिए इसमें मैंने लोइयाँ डाल दी, कम से कम चार से पाँच लोई तो इसमें आराम से आ जाती है। अब लोइयाँ तो हमारी सब डल चुकी है, तो अब हम इसे अच्छे से बंद कर देंगे। देखिएगा कि अच्छे से ये टाइट बंद हो। पानी को अच्छे से गर्म कर लिया और उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा तेल डाला है, इसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा नमक डाल दिया है और इसके बाद हमें इसे बस घुमाना ही है। और यहाँ पर देखिए कितने अच्छे से इसमें से नूडल निकल जाते हैं। और अब देखिए यहाँ पर इसे थोड़ा देर हम बॉईल करेंगे और देखिए बिल्कुल बनकर तैयार है, पक कर तैयार हो चुका है। देखिए अब हम इसे छन्नी में निकाल लेंगे और इसमें थोड़ा सा ठंडा पानी डालेंगे। इससे क्या होगा, ये बहुत ही अच्छा खिला खिला बनेगा। इसमें पानी दो से तीन बार डालें, इससे क्या होगा, ये बहुत ही अच्छा खिला खिला बनेगा। और अब हम इसमें थोड़ा सा तेल डाल देंगे और इसे ऐसे हाथों से मिक्स कर लेंगे। और अब आते हैं अपनी चाइनीज़ कढ़ाई को लेकर। तो यहाँ पर गर्म तेल में मैंने थोड़ा सा लहसुन और थोड़ा सा मिर्च डाल दिया है और उसके बाद एक एक करके सारी वेजेस मैंने यहाँ पर डाल दी है। अगर आप नॉन वेजिटेरियन है तो यहाँ पर आप चाहे तो नॉन वेज यूज़ कर सकते हैं, आप चाहे तो यहाँ पर सौ ग्राम नॉन वेज डाल सकते हैं। और अगर आप अंडा डालना चाहते हैं तो तीन से चार अंडे आप यहाँ पर डाल सकते हैं। और यहाँ पर अब मैंने सारे सॉसेस डाल दिए, अच्छे से मिक्स कर दिया है। सॉसेस, वेजेस सारी की क्वांटिटी आपको यहाँ पर स्क्रीन पर मिल जाएंगी। और अब यहाँ पर नूडल्स डाल देंगे और इसे अच्छे से अब हम हल्के हाथों से मिक्स करेंगे, ज़्यादा चम्मच ना चलाए, नहीं तो नूडल्स टूट भी सकते हैं। ये इतना टेस्टी बनता है ना कि आप एक बार अपने परिवार को इसे बना के खिलाओगे ना तो कोई पहचान नहीं पाएगा कि आपने इसे घर पर बनाया है। तो बनाओ, खाओ, एंजॉय करो। Tata, bye bye.